दोस्तों, आज की वीडियो में हम Upstox application में चार्ट को कैसे देखना है इसके बारे में डिटेल जानकारी लेने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको Upstox में लॉगिन कर देना है। ये सारी जानकारी जो आपको मिल रही है वो Upstox के न्यू वाले वर्जन के बारे में मिल रही है। पुराना वाला एप्लीकेशन आप यूज़ करते हो तो उसे यूज़ करना बंद कर दीजिए और नए वाले एप्लीकेशन में शिफ्ट हो जाइए। तो आपको सबसे पहले तो ये my list वाला पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख रहे हो पूरा पेज किस तरीके से दिखाई देता है। यहाँ पे आपको निफ्टी के बारे में पता चलेगा, बैंक निफ्टी के बारे में पता चलेगा और जो भी आपने वॉच लिस्ट बना रखी है उस वॉच लिस्ट के बारे में आपको यहाँ पे सारी चीज़ें दिखाई देगी। जैसे कि IT की वॉच लिस्ट हमने ओपन की है तो टीसीएस और इन्फोसिस स्टॉक हमने ऐड कर दिए हैं। अब जब भी हम ट्रेड लेते हैं तब हम क्या करते हैं कि Charts को रीड करते हैं, Charts के ऊपर स्ट्रेटजी बनाते हैं, कैंडलस्टिक देखते हैं और उसके बाद आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी होती है। तो इस चार्ट को देखने के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ ये जो स्टॉक है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्टॉक के ऊपर क्लिक करते हो तो आपके सामने यहाँ पे देख रहे हो कि पूरी डिटेल ओपन हो जाती है। ओवरव्यू या फिर समरी आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्टॉक की opening price, closing price, volume, upper circuit, lower circuit और बहुत सारी दुनिया भर की चीजें यहाँ पे आपको दिखाई देगी। लेकिन हमें देखने हैं Charts, तो दूसरा वाला यहाँ पे टैब आपको दिखाई देता है चार्ट का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस टैब के ऊपर आप क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से चार्ट ओपन हो जाएगा। तो इस चार्ट को थोड़ा सा समझते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे जो एक्सेस दिखाई दे रहा है उसके ऊपर आपको प्राइस दिखाई देगी, स्टॉक की प्राइस कितनी है ये दिखाई देगी। और ये जो नीचे एक्सेस दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको डेट्स दिखाई देंगी, डेट या फिर टाइम दिखाई दे सकती है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि नीचे वाली जो एक्सेस है उसके ऊपर डेट होंगी और यहाँ पे आपको प्राइस दिखाई देगी। बीच में ये जो कैंडल्स दिखाई दे रही है ये कैंडलस्टिक चार्ट है और यहाँ पे कोई एक इंडिकेटर लगा हुआ है जिसको हम अभी डिलीट कर देंगे क्योंकि उसको बाद में हम ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे मिल जाता है ऑप्शन, यहाँ से शुरुआत करेंगे हम पाँच मिनट जहाँ पे लिखा हुआ है, तो पाँच मिनट के ऊपर अगर हम क्लिक कर देते हैं तो यहाँ से आप टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हो। आप यहाँ पे देख रहे हो one minute, three minute, five minute, ten minute, fifteen, thirty, one hour, four hour, day, week, month, बहुत सारे ऑप्शन आपको टाइम फ्रेम पे मिल जाते हैं। आप जिस भी टाइम फ्रेम पे यहाँ पे ट्रेड करना चाहते हो उस टाइम फ्रेम को यहाँ से सिलेक्ट कर देते हो। जैसे मैं यहाँ पे पंद्रह मिनट सिलेक्ट करने वाला हूँ, तो पंद्रह मिनट जैसे ही मैंने सिलेक्ट कर दिया तो आपको चार्ट चेंज होता हुआ दिखाई देगा। अब पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम का क्या मीनिंग होता है, ये जो पूरी एक कैंडल बनी है, ये सिंगल कैंडल जो रेड कलर की आपको दिखाई दे रही है, ये आपको पूरा पंद्रह मिनट का हाल बताती है। उस पंद्रह मिनट में कैंडल ने हाई कितना बनाया, लो कितना बनाया, लो कितना बनाया, ओपन कहां पे हुआ और क्लोज कहां पे हुआ, ये पूरी जानकारी आपको पंद्रह मिनट की एक ही कैंडल में मिल जाती है। ऐसे ही अगर आप यहाँ पे डेली चार्ट सिलेक्ट करते हो तो ये जो पूरी एक कैंडल है वो पूरे दिन का हाल आपको बता दी। डे हाई कितना है, डे लो कितना है, डे ओपन कितना है और डे क्लोज कितना है, ये एक ही कैंडल में आपको पता चल जाता है। किस तरीके से आप उस कैंडल के ऊपर अगर जाओगे तो थोड़ा सा यहाँ पे क्रॉस सेलेक्ट कर देते हैं, तो ये पर्टिकुलर कैंडल के ऊपर हमने क्रॉस रख दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको पूरी जानकारी मिल रही है। डेट आपको दिखाई दे रही है, open price, close price, high price और लो प्राइस दिखाई दे रहा है। उसके साथ साथ वॉल्यूम भी आपको दिखाई दे रहा है। तो इस पूरे कैंडल में, उस पूरे दिन में क्या क्या हुआ है वो आप यहाँ से पता लगा सकते हो। ऐसे ही आप अगर छोटे टाइम फ्रेम पे ट्रेड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे एक मिनट सेलेक्ट कर सकते हो, तो वो एक जो कैंडल होगी वो पूरे एक मिनट का हाल आपको बता देगी। तो इस तरीके से आपको कैंडल्स चेंज कर सकते हैं, आप कैंडल पे टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हैं और जो भी टाइम फ्रेम पे आप रीजनेबल रहोगे, जो भी आप यूज करते हो हमेशा ट्रेडिंग के लिए, उसे आप सिलेक्ट कर सकते हो यहाँ पे। उसके बाद ये स्टार वाला जो है, उस स्टार को आप जो आपका व्यू होगा, जो भी इंडिकेटर आप यहाँ पे सेट करते हो, जो भी स्ट्रेटजी बनाते हो, अगर आपने कोई ऐसे ट्रायंगल वगैरह बनाया है तो उस व्यू को अगर सेव करना है तो उस स्टार का इस्तेमाल आप कर सकते हो, सेव व्यू कर सकते हो। और जो भी आपका पर्टिकुलर पेज होगा या फिर जो आपने व्यू सिलेक्ट किया है पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर, वो आपका सेव हो जाएगा। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे कैंडल जैसे सिंबल दिखाई दे रहा है, उस सिंबल के, के ऊपर आप अगर सिलेक्ट करते हो तो चार्ट का स्टाइल आप चेंज कर सकते हो। जैसे कि ये वाली है कैंडल स्टिक, जो नॉर्मल कैंडल स्टिक है। अगर आप बार सिलेक्ट करते हो तो आपके यहाँ पे बार कैंडल ओपन हो जाएगी। जैसे हम इसको सिलेक्ट करते हैं तो कैंडल का यहाँ पे शेप चेंज हो गया, देखो ये बार कैंडल स्टिक आ गई। अगर हम कोई और कैंडल स्टिक के ऊपर ट्रेड करना चाहते हैं, जैसे कलर्ड बार चाहिए अपने को, तो कलर्ड बार आ जाएंगे। उसके बाद अगर लाइन चार्ट देखना है तो लाइन चार्ट देख सकते हैं, माउंटेन देखना है तो माउंटेन देख सकते हैं। उसके बाद आप होलो कैंडल देखना है तो होलो कैंडल देख सकते हैं। ये आपने अपनी स्ट्रेटजी के ऊपर होता है कि किस तरीके की कैंडल स्टिक हम यूज करते हैं और उसके हिसाब से हम क्या करते हैं, ट्रेड इनिशिएट करते हैं। उसके बाद बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल गए। हाइकेनिशी कैंडल है, कागी है, लाइन ब्रेक है, रेनको है, रेंज बार है, पॉइंट फिगर है, बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। लेकिन जो पॉपुलर है और सबसे ज्यादा यूज होता है वो होता है कैंडल। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कैंडल ही रहने देंगे। तो हमने कैंडल स्टिक सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद नीचे अगर आप जाते हो तो यहाँ पे चार्ट प्रेफरेंस आप ले सकते हो। आप लॉग स्केल सिलेक्ट कर सकते हो, इन्वर्ट वाई एक्सिस कर सकते हो या फिर रेंज सिलेक्ट कर सकते हो। जो भी आपकी ट्रेडिंग स्टाइल होगी आप इस हिसाब से आप इसे चेंजेस भी कर सकते हो। आ, उसके बाद यहाँ पे कोई और चेंजेस करने के लिए जगह नहीं है, इतने ही चेंजेस आप यहाँ पे कर सकते हो। तो ये कैंडल स्टिक के बारे में था, कैंडल स्टिक आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। उसके बाद ये एफएक्स जैसा सिंबल आपको दिखाई दे रहा है, यहां से आप इंडिकेटर सेलेक्ट कर सकते हो। स्टडीज इसको कहते हैं। स्टडीज में जो भी इंडिकेटर आप यूज करना चाहते हो, जो भी आपकी स्ट्रेटजी इंडिकेटर के ऊपर आपने बनाई है, कोई बोलिंजर बैंड यूज करता है, कोई मूविंग एवरेज यूज करता है, कोई पिवट पॉइंट यूज करता है, तो वो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। आपको लिस्ट भी वैसे मिल जाती है, लेकिन आप सर्च करोगे तो आपको तुरंत से वो पर्टिकुलर इंडिकेटर यहाँ पे आ जाएगा। जैसे हम यहाँ पे मूविंग एवरेज सर्च करने वाले हैं, सर्च ऑप्शन में जाके आपको सिर्फ मूविंग टाइप करना है, तो जितने भी मूविंग के रिलेटेड इंडिकेटर होंगे वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे कि सिंपल मूविंग एवरेज हो गया, मूविंग एवरेज डेविएशन हो गया, मूविंग एवरेज यहाँ पे एनवेलप हो गया, या फिर रेनबो मूविंग एवरेज हो गया। तो ये यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो और कोई भी एक इंडिकेटर को यहाँ से सिलेक्ट करोगे तो ये रेड कलर की लाइन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, ये मूविंग एवरेज की लाइन है। तो इस तरीके से आप इंडिकेटर ऐड कर सकते हैं। कुछ और इंडिकेटर हम यहाँ पे देखते हैं, जैसे 50 मूविंग एवरेज है। अब इस इंडिकेटर को, इस मूविंग एवरेज का आपको कोई लेंथ चेंज करनी है, मतलब आपको 20 मूविंग एवरेज चाहिए, तो इसके ऊपर आपको सिलेक्ट करना है और ये बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप पीरियड चेंज कर सकते हैं, फील्ड चेंज कर सकते हैं, टाइप चेंज कर सकते हैं, उसका कलर चेंज कर सकते हैं और उसका आपको डन कर देना है। पैनल ऑटो रखना है, वाई एक्सिस शेड रखना है, बाकी सारी चीज़ों को हाथ नहीं लगाना है, ऑफसेट भी जीरो ही रखना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 20 मूविंग एवरेज थोड़ा सा देख लेंगे चेंज करके। 50 की जगह हम क्या करते हैं, 20 सिलेक्ट करते हैं और सिंपल की जगह हम यहाँ पे एक्सपोनेंशियल सिलेक्ट करेंगे। बहुत सारे जो ट्रेडर होते हैं वो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का इस्तेमाल करते हैं, इसके लिए हमने यहाँ पे एक्सपोनेंशियल सिलेक्ट कर दिया है। उसके बाद हम डन कर देंगे तो आप यहाँ पे देख रहे हो ये रेड कलर की जो लाइन है वो नीचे आ गई है। 50 की कुछ यहाँ पे आपको दिखाई दे रही थी और 20 की थोड़ी सी नीचे आपको दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से आप इंडिकेटर सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई कोई एक और इंडिकेटर हम ऐड करके देखते हैं ताकि आपको और भी ज़्यादा पता चले। तो पिवट पॉइंट को हम ऐड करते हैं। पिवट पॉइंट जैसे ही हम सिलेक्ट करेंगे तो आपके सामने ये ये जो लाइंस है, ये पिवट पॉइंट्स की लाइन है, ये आपको दिखाई देगी। अब इसमें अगर आपको चेंजेस करने हैं तो फिर से यहाँ पे जाना होगा, पिवट पॉइंट पे जाना होगा, ये बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से टाइप सिलेक्ट कर सकते हैं, पिवट का कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो भी आप कलर चाहिए आप वहाँ पे कलर रख सकते हैं और उसके बाद उसमें ट्रेड ले सकते हैं। उसके बाद आपको सिर्फ डन कर देना है। तो डन करने के बाद आपको यहाँ पे पूरा का पूरा पिवट पॉइंट्स का डेटा इंडिकेटर के स्वरूप में मिल जाएगा। उसके बाद अगर आपको चार्ट को बड़ा करना है तो ये एनलार्ज का ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है। अब कुछ और चीजें चार्ट में आपको अगर करनी है, जैसे कि आपको ड्राइंग करना है, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है या फिर कोई पैटर्न ड्रॉ करना है, तो उसके लिए आपको ये ड्रॉ वाला ऑप्शन मिल जाता है। तो आप क्या करेंगे, इस ड्रॉ वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो सिलेक्ट टूल यहाँ पे आ जाता है। ये ड्रॉप डाउन एरो आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे ही ये ड्रॉप डाउन एरो सिलेक्ट कर देते हो तो आपको यहाँ पे टेक्स्ट अगर लिखना है, कॉल आउट है, एवरेज लाइन निकालनी है, चैनल है, continuation line, cross line, doodle या फिर फिबोनाची रिट्रेसमेंट आपको यूज करना है तो आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं, जैसे कि ये लाइन हमने सेलेक्ट कर दी। अब ये लाइन ड्रॉ करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कोई एक हाई पॉइंट के ऊपर सिलेक्ट करना पड़ेगा, जैसे कि ये हमने सिलेक्ट कर दिया। तो इस तरीके से आप लाइन ड्रॉ कर सकते हैं।
कुछ अलग सी लाइन बन गई है, प्रॉपर तरीके से बन नहीं रही है क्योंकि प्रॉपर कोई हाई लो मैंने देखा ही नहीं है, सिर्फ मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ से आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे रेड कलर देना चाहता हूँ तो उस पर्टिकुलर लाइन को या फिर जो नेक्स्ट वाली लाइन आप ड्रॉ करोगे तो उसमें आपको रेड कलर की लाइन दिखाई देगी। तो इस तरीके से ये रेड कलर की लाइन, ये व्हाइट कलर की लाइन, आप जो भी कलर देना चाहते हो तो वो लाइन ड्रॉ कर सकते हो। और अगर आपको ये डिलीट करनी है तो बस आपको इसको सिलेक्ट करना है और क्रॉस के ऊपर क्लिक कर देना है, तो क्रॉस कर देंगे तो वो डिलीट हो जाएगी। इस तरीके से आप ये टूल्स यूज़ कर सकते हो। जैसे हमने लाइन यूज़ की है, आप रेक्टेंगल यूज़ कर सकते हो, सेगमेंट, एरो, जो भी आपको यहाँ पे चाहिए वो मिल जाता है और उसकी मदद से आप चार्ट के ऊपर जो भी ड्राइंग करना चाहते हैं उसको आप ड्रॉ कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पे पिवट पॉइंट भी डिलीट कर दिया है गलती से, तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। एक वॉल्यूम इंडिकेटर हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं ताकि नीचे की साइड में वॉल्यूम कैसे दिखाई देता है वो हमेशा आपके चार्ट पे होना चाहिए। तो वॉल्यूम आप टाइप करोगे तो वॉल्यूम चार्ट को आपको सिलेक्ट करना है, ये वॉल्यूम चार्ट को सिलेक्ट करना है, सॉरी ये वॉल्यूम चार्ट को सिलेक्ट करना है। तो जैसे ही वॉल्यूम चार्ट को आप सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे नीचे ग्रीन और रेड कलर के बार्स दिखाई देंगे, ये वॉल्यूम के बार है। ये इंडिकेटर आपके चार्ट के ऊपर हमेशा होना चाहिए ताकि आपको पर्टिकुलर कैंडल में कितना वॉल्यूम है इसके बारे में जानकारी मिल जाती है। तो बस इतना ही है। और यहाँ नीचे one day, five day, one month, six month, directly अगर आपको वन ईयर पे जाना है तो आप इस तरीके से इसे सेलेक्ट कर सकते हैं, तो पूरा ये वन ईयर का चार्ट आपके सामने ओपन हो जाएगा। अगर पांच साल आप सिलेक्ट करते हो तो फाइव ईयर्स का पूरा ये चार्ट आपके सामने ओपन हो जाएगा। फाइव डेज सिलेक्ट करते हो तो फाइव डेज का पूरा यहाँ पे चार्ट आपको मिल जाएगा। अब जैसे ही आप इसे सिलेक्ट करते हो तो ये टाइम फ्रेम अपने आप से सिलेक्ट हो जाता है, तो इसको आपको चेंज करना है तो फिर से मैन्युअली जाके चेंज करना होगा। बाकी अगर आपको चार्ट को देख के ही बाय सेल ऑर्डर करना है तो आप यहां से बाय या फिर सेल का ऑर्डर प्लेस कर सकते हो, ताकि आपकी जो फाइन ट्यूनिंग जिसे बोलते हैं कि चार्ट को देखते ही तुरंत मुझे ऑर्डर प्लेस करना होता है, वो भी यहां से आपको मिल जाता है। क्रिएट जीटीडी करना चाहते हैं तो वो भी आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है ऑप्शन। तो सारी चीजें यहाँ पे अवेलेबल है, प्राइस भी स्टॉक की दिख जाती है और चार्ट को देख के ही आप यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। So that's it for today. I hope आपको चार्ट के बारे में पूरा पता चल गया होगा, किस तरीके से Upstox में चार्ट देखने होते हैं, किस तरीके से ट्रेड इनिशिएट करने होते हैं। सो, आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और आपके जो डाउट्स हैं वो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।